हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं bsc 3rd year वालों के लिए जो छात्र अभी बैक पेपर देने वाले हैं या फिर इम्प्रूवमेंट जिसने डाला है, ठीक है, एक सब्जेक्ट में कुछ डाल देते हैं और कुछ पेपरों में डालते हैं। तो देखिए, आप चाहे M J P R U Rohilkhand university से हैं या फिर कह सकते हैं वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का भी रिटन एग्जाम हो रहा है, और भी एग्जाम है जैसे लखनऊ यूनिवर्सिटी है उसका भी रिटन एग्जाम हो रहा है। तो जो भी छात्र हैं और उनका बैक पेपर डाला है उन्होंने, तो याद रखिए फिर इम्प्रूवमेंट डाला है तो उनके लिए मोस्ट Important Question है ये। जो जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो Chemistry के फर्स्ट पेपर में देखेंगे जिसे हम इनऑर्गेनिक Chemistry कहते हैं। तो bsc 3rd year वाले अपना Chemistry को ओपन करें, फर्स्ट Chemistry को ओपन करें जिसे हम इनऑर्गेनिक Chemistry कहते हैं, उसको ओपन करें और उस पर जो टिक बोल रहा हूँ उसको याद करें। ये इन क्वेश्चनों को आपको 100% याद करके जाना है। मैं आपसे वादा करता हूँ कि यहाँ से आपको eighty five, 85% प्लस यहाँ से मिलने वाला है, समझ रहे हो? यहीं से देखने को मिलेगा। जैसे कुछ पेपर में क्या हो रहा है, कुछ यूनिवर्सिटी में तीनों पेपर एक साथ आएंगे, बैक पेपर या इंप्रूवमेंट जो भी होगा, और कुछ में अलग-अलग आएंगे। जिसमें अलग-अलग हुआ था तो मैन एग्जाम उसमें अलग-अलग आएंगे, जिसमें तीनों एक साथ हुए थे वो उसमें तीनों एक साथ आएंगे। तो मैं केवल फर्स्ट पेपर की यहाँ बात करूंगा। फर्स्ट पेपर में आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, कुछ ज़्यादा नहीं देखना है, बहुत ज़्यादा मोस्ट Important Question बना हुआ है। देखिए, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी एक ऐसी थ्योरी है जो बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, तो वीबीटी आपको देखना है और सीएफटी याद रखना है, जिसे हम कहते हैं क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों थ्योरी को आपको याद करेंगे और साथ ही साथ इसकी लिमिटेशन को जरूर पढ़ लेना, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी की लिमिटेशन को, उनकी सीमाएं क्या होती हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ हम एलएस जो क्लोपिंग होता है, एलएस युग्मन होता है, इसको आप देखेंगे। नीचे जाने के बाद में आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा बहुत ज़्यादा, जो हर बार में पूछा जाता है। ये इसमें से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, यहाँ से याद रखना, इस क्वेश्चन को आप टिक लगाएंगे। कार्बन धात्विक यौगिक क्या होता है और कार्बन लिथियम यौगिक बनाने की विधि, ये बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा। या फिर कार्बन्स क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इनको आप पढ़ेंगे, अच्छी तरीके से याद करेंगे ना। टाइमिंग काफ़ी है और आप इन क्वेश्चनों को आराम से पढ़ पाएंगे। देखिए, मैं आपको यहाँ बता दूँ, मैं अब की बार में जो 2022 के लिए Important Question देंगे हम लोग, तो उसके लिए टाइपिंग करा देंगे, क्योंकि अभी हाल ही में पेपर होने वाला है तुम लोगों का, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी में यही क्वेश्चन को मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। जो मैंने बना रखे हैं उन क्वेश्चन से बता रहा हूँ क्या क्या आपको पढ़ना है। देखिए, फास्ट आपको, आ, फास्फोजीन के उपयोग बनाने की विधि आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और क्यूरी ताप क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, क्यूरी ताप क्या होता है, ठीक है। विषम इलेक्ट्रॉनिक अणु के बारे में देख लेंगे और स्पिन जो होता है इलेक्ट्रॉनिक रूल्स, इसको देखेंगे आप, ये, ये दोनों देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद में हम देखेंगे एमओटी। देखिए एमओटी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। एमओटी, एमओटी जिसे कहते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जिसे बोला जाता है, और उसके हम, अ, ऑर्डर्स जो ऑर्डर होते हैं उनको भी निकालने की देखेंगे, ठीक है। वो सब कुछ आपको देखना है अच्छी तरीके से। और इसके बाद में वन देखिए डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को आप अच्छी तरीके से देखेंगे, ठीक है।
और शैथिलीकरण क्या होता है इसको आप यहाँ देखेंगे। इतना देखने के बाद में आपको नीचे जाना है। देखिए मैंने आपको ऊपर बताया था कार्बन लिथियम कार्बन धात्विक यौगिक जो बोला था, तो एक एल्युमिनियम टाइटेनियम कार्बन धात्विक, वो आप सब वहीं जब आप पढ़ लेंगे ना तो वहीं से सब कुछ बनाना सीख जाएंगे, ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए दोस्त मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप कॉपी को पूरा भर के आया करो, मेरा हिसाब से यही है, क्योंकि देखो सब कुछ आपको पता है। जिस बच्चे को पहले पेपर मिल चुका था, याद रखना, ठीक है, तो उन वो भी बच्चे फेल हो गए इस बार, समझ रहे हो। तो क्या हुआ है ये कोई भी नहीं जानता, बहुत बुरा रिजल्ट इन लोगों ने दिया है। तो मैं उन सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि वो अपनी तैयारी बरकरार रखें और कॉपी में जो देखो आप जो लिख रहे हो उतना लिखो, लेकिन हाँ एक भी क्वेश्चन को छोड़ के मत आओ, चाहे उसको आप याद हो या ना हो। मैं यही कहूँगा याद हो आपको या ना हो, उसको आपको करना है, चाहे किसी तरीके से करो, उसकी जगह पे कुछ और डालो, लेकिन डालो, छोड़ो मत। पहले वो आपको क्वेश्चन वो करना चाहिए जो आपको याद है, कोई भी चाहे लॉन्ग क्वेश्चन हो चाहे शॉर्ट क्वेश्चन हो, आप वो पहले करो जो आपको याद है, जो नहीं याद है उसको छोड़ दो, उसके बाद में लास्ट में उसे बना बना के लिख दो जो भी लिखना है, लेकिन छोड़ के मत आओ। मेरा मतलब ये है, देखो कॉपी जब भर लेते हो तो अच्छा रहता है, और <laughs> क्योंकि हो सकता है वो जल्दी जल्दी में कॉपी चेक कर रहा है, वो आपको जो आपको नहीं देना चाहिए फिर भी आपने उसने एक नंबर दे दिया, तो वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। और जब पेज खाली होंगे तो वो गलत है ना फिर वो तो, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि कॉपी को आप छोड़ के मत आया करो, ठीक है। पहले बुक किया करो जो आपको इंपॉर्टेंट है और जो आपको सिंपली याद है, पहले बुक किया करो जो याद है भाई। उसके बाद में देखो एच एस ए वी जिसे कहते हैं hard and soft acid and base, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और स्पेक्ट्रम केमिकल सीरीज को आप याद करेंगे, ये तो मैंने सब कुछ आपको ट्रिक से याद करा रखी है, ठीक है। और सिलिकॉन के प्रकार क्या होते हैं ये आप देखेंगे सिलिकॉन के बारे में अच्छी तरीके से। और फेराडे की विधि द्वारा ये वाला देखेंगे आप, फेराडे विधि द्वारा आपको देखिए किस प्रकार से ये वाला देख लीजिएगा, फेराडे विधि द्वारा चुंबकीय विवर्तन मापन किस प्रकार से करते हैं। और धातु कार्बन क्या होते हैं इसको आप पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और देखिए ये वाला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में, यहाँ से जो बनता बनता है जिसे कहते हैं ई एन ए रूल क्या होता है, ई एन ए नंबर आपको निकालने के लिए पूछता है, अठारह इलेक्ट्रॉन रूल क्या होता है ये आपको देखेंगे। और हीमोग्लोबिन की रचना, एस वन और एस एन टू में अंतर क्या होता है, बस इतना आप यहाँ से पढ़ेंगे। और उसके बाद में यहाँ से कुछ खास और देखने को नहीं मिलेगा, बाकी यहाँ पे ये एसिड जो एसिड राइन होती है जिसे अम्ल वर्षा बोला जाता है, इसको आप देख लेंगे। और विटामिन्स हो सकता है तो विटामिन को बारे में तो सभी को याद होगा, इसको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये सभी लोग विटामिन के बारे में सभी जानते हैं, इसको आप बना बना के लेके आएंगे। और उसके बाद में देखिए डी ब्रोगली जो समीकरण होती है उसके बारे में आप देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद में देखिए ऑफबाउ का जो ऑफबाउ का पॉली का जो रूल होता है, नियम होता है, उसके बारे में हुंड का नियम के बारे में आप देख लेंगे, ठीक है। और हाइड्रोजन जो बॉन्डिंग होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड को आप पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हाइब्रिडाइजेशन तो जानते ही हैं, एसपी जो संकरण से बोलते हैं, एसपी संकरण, एसपी टू संकरण, एसपी थ्री संकरण, हाइब्रिडाइजेशन वो आप देखेंगे। और डी डी जो संक्रमण होता है, ट्रांजिशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। बस इतना पढ़ लीजिए इस फर्स्ट पेपर में, बाकी कुछ और एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। जिसका सिंपल पेपर भी हो रहा है, मतलब कि फर्स्ट पेपर ही है थर्ड का, तो आप इतना पढ़ लीजिए। और जो जो तीनों पेपर एक साथ हो रहे हैं तो उनको भी ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से ये पढ़ेंगे और साथ ही साथ जो और एक्स्ट्रा होगा, बाकी M J P R U Rohilkhand के जो भी छात्र हैं उनके लिए मैं एक्स्ट्रा बता दूंगा, तीनों पेपर एक साथ मिला के कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, इनको ज़रूर पढ़ लें, जो भी M J P M J P R U Rohilkhand का छात्र है वो भी इन क्वेश्चनों को जरूर पढ़ लें, चाहे वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लखनऊ यूनिवर्सिटी के जितने रिटन एग्जाम हो रहे हैं उनकी बात कर रहा हूँ। और ऑब्जेक्टिव जिसका भी होने वाला है, जैसे कि आगरा यूनिवर्सिटी है ऑब्जेक्टिव कराएगी, कानपुर यूनिवर्सिटी ऑब्जेक्टिव कराएगी, तो वो हमारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जो मोस्ट Important Question है जो 2021 के इंप्रूवमेंट में आने वाले हैं। आप पीडीएफ से तैयार करके चले जाइए, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है, समझ रहे हो। विश्वास करिए हमारा, यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं जाता है। ये मोस्ट क्वेश्चन है और आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को प्रेस करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। जो भी अड़ोसी पड़ोसी आपके दोस्त हैं उन सबको यार वीडियो को फैला दो, फेसबुक पर एक बार पोस्ट कर दो सभी लोग, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।